हेलो दोस्तों, vijay academy में आपका स्वागत है और आप सभी को दिवाली की बहुत सारी ढेरों बधाइयाँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास हमारी। और अभी भी जिन्होंने एमपी परीक्षा सफलता की ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, हमारे डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है। साथ ही साथ आप इसे गूगल प्ले से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये व्यापम की परीक्षा के लिए एक सर्वश्रेष्ठ ऐप है। व्यापम के द्वारा आयोजित सभी परीक्षाएं, चाहे वर्ग एक हो वर्ग दो हो, M P S I, M P constable, इसकी आप अच्छे से तैयारी कर सकते हो और आप ऑनलाइन टेस्ट भी बाय कर सकते हो। और अगर आप ये V I J L A B H fifty test को लगाएंगे तो दो सौ तीस की टेस्ट सीरीज आपको एक सौ पंद्रह रुपये में मिल जाएगी। इस पे पचास हजार से भी अधिक प्रश्नों का संग्रह है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। ये कोड जरूर ध्यान रखें और फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है, बिल्कुल ध्यान रखिए। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। कॉमर्स में हमारी क्लास है। चलिए आ जाइए स्टूडेंट। एक स्टूडेंट पूछ रहा है सर कल कहाँ चले गए थे? चलिए मैं बताता हूँ कल कहाँ चले गए थे। और देखिए जो अभी हमारा एक प्राइस चल रहा है बुक विनर का, ये अभी मेरा जो IT वाला है वो छुट्टी पे, इसलिए कैलकुलेशन नहीं हो पाई है, इसलिए लकी विनर का नाम अभी अनाउंस नहीं हो रहा है। वो नौ तारीख को आ जाएगा, तो नौ को या दस को डिक्लेयर कर देंगे हम। और जितने भी लोग जो चाहे पेटीएम जीत चुके हों, चाहे टेस्ट सीरीज जीत चुके हैं, सभी लोग इसके अंदर एलिजिबल रहेंगे। आपको क्या करना है, बस वीडियो को शेयर करना है और जितने भी ग्रुप में आप वीडियो को शेयर करें उसका स्क्रीनशॉट इस नंबर पर भेज देना है। जो लकी विनर होगा उसे हम ये अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक है, पेडोगॉजी और बाल विकास पे बुक है, ये उसके घर पे निःशुल्क में भेज दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी क्लास। आ जाइए सभी स्टूडेंट। चलिए पहला प्रश्न है कि संपत्ति दीर्घकालीन विनियोजन का परिणाम है, मतलब जो असेट्स होती है उसके अंदर आप क्या कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो वो किस प्रकार की अवधारणा का परिणाम है? लागत अवधारणा, उपार्जन अवधारणा, चालू व्यवसाय की अवधारणा, मुद्रा मापन की अवधारणा। देखिए जो भी स्टूडेंट नए जुड़ जुड़ते जाए जरूर न्यू लिख के भेजे। और साथ ही साथ प्रवीण श्रीवास जी का आंसर काफी पहले ही आ चुका है, वेरी गुड। साथ ही साथ हिंदी की क्लास कब से लगेगी, तो हिंदी की क्लास पंद्रह तारीख से, या अभी हम स्टार्ट कर देंगे दस के बाद से। और विनोद जी का भी आंसर सही है, तो इसका जो सही उत्तर है वो काफी सारे स्टूडेंट हैं जो आंसर दे रहे हैं। तो चलिए इसका जो सही आंसर मैं बता देता हूँ। इसका जो सही उत्तर है वह है सी, चालू व्यवसाय की अवधारणा। देखिए क्या होती है अवधारणा, ये मैं सारी अवधारणाएं आपको पढ़ा चुका हूँ। यहाँ जो हम वीडियो अभी ला रहे हैं आपके लिए, ये ला रहे हैं कि आप आपकी तैयारी को जांचें कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, जो हमने पढ़ाया हुआ है या नहीं। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। विनोद जी नए स्टूडेंट है, कैसे लगते हैं कमेंट करके बताएं और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब लोग जल्दी से लाइक कर दें। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर।
ये वीडियो कॉमर्स का है। मोदी जी, यह मान्यता कि व्यवसाय भविष्य में अनिश्चित काल तक चालू रहेगा कहलाती है। कौन सी अवधारणा यह कहती है कि व्यवसाय अनिश्चित काल तक या लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म तक चालू रहेगा? उपार्जन की अवधारणा, व्यवसायिक अस्तित्व की अवधारणा, एक रूपता संबंधी अवधारणा, चालू व्यवसाय संबंधी अवधारणा। पेडोगॉजी पर आएगा अगला वीडियो, पेडोगॉजी पर ही होगा। साथ ही साथ सोमिया जी आपका स्वागत है, आप एक न्यू स्टूडेंट हैं। अभी तक मेरे को सही आंसर नहीं मिला है, जल्दी से मुझे इसका सही आंसर बता दें। है मेरे पास सही आंसर, काफी सारे स्टूडेंट के आंसर आ चुके हैं और जिनने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम डालें उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिले। लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और ध्यान रखिए में रखिए हम बिल्कुल। चलिए सही आंसर आ चुका, अभी भी मुझे नहीं मिल पा रहा है सही आंसर। काफी सारे स्टूडेंट का आंसर आ चुका है कि इसका जो सही उत्तर है वह है डी संबंधी अवधारणा। जो भी नए स्टूडेंट जुड़ते हैं उन सभी का स्वागत है और साथ ही साथ ही से आंसर दिया करें ताकि आपकी एग्जाम में भी प्रिपरेशन हो सके। देखिए चालू व्यवसाय संबंधी अवधारणा के अनुसार जीवन काल होता है। देखिए जो चालू गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट होता है क्या होता है, काफी सारे कॉन्सेप्ट मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, तो आज उन पे ही हमारे बेस्ट क्वेश्चन हम लेकर आते हैं ताकि आप आपकी तैयारी को जान सकें। तो देखिए बोल रहे कि जीवन काल कितना होता है, दस वर्ष तक, स्वामी के जीवन काल के बराबर चालीस वर्ष असीमित। चलिए अभी तक मुझे इसका आंसर नहीं मिला है। काफी सारे स्टूडेंट हैं जिनके आंसर सही आ चुके हैं, प्रवीण जी का, सोमिया जी का, ये सभी आंसर आ चुके हैं। तो देखिए जो सही उत्तर है वह है डी असीमित। बिल्कुल यही कहती है यह अवधारणा कि हमेशा बिजनेस चलता ही रहेगा, लंबे समय तक चलता ही रहेगा। चलिए बात करते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है ये भी कमेंट करके जरूर बताएं, साथ ही साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब हम नौ या दस को खोलेंगे, जैसे ही वो व्यक्ति आ जाएगा मेरा आईटी वाला। देखिए जो डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट पर आधारित प्रणाली जिसके आधार पर व्यवहार दर्ज किए जाते हैं, दोहरा प्रणाली की अवधारणा बोल सकते हैं इसे। तो क्या होगा इसका आंसर? दोहरा लेखा पद्धति, द्विखाता पद्धति, एक हरा लेखा पद्धति या उपयुक्त सभी। मुन्ना जी का आंसर आ चुका है, सही उत्तर आ गया है उनका, वेरी गुड। ऐसे ही सब जल्दी से आंसर कर दीजिए। और देखिए मैं जो थोड़ा सा टाइम लेता हूँ वो इसलिए ही लेता हूँ, कई बार आप कमेंट करते तो वो दस पाँच सेकंड का थोड़ा सा अंतर चलता है, इसके लिए मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ आपके आंसर का। काफी सारे स्टूडेंट के सही आंसर आए हैं, वेरी गुड। तो देखिए जो द्वैत पक्षीय अवधारणा पर आधारित प्रणाली जिसके आधार पर व्यवहार दर्ज किए जाते हैं वह दोहरा लेखा प्रणाली होती है। मैं आपको दोहरा लेखा प्रणाली पे काफी सारा पढ़ा चुका हूँ, साथ ही साथ क्या इसके नियम होते हैं वो जरूर याद रखिए।
द्विपहलू अवधारणा के संबंध में कौन सा कथन सही है? देखिए यहाँ बोल रहा है कि जो दोहरा लेखा प्रणाली है, द्विपहलू अवधारणा है, उसके अनुसार कौन सा कथन सही है? प्रत्येक सिक्के के दो पहलू होते हैं, प्रत्येक व्यवहार लेखांकन में दो बार लिखा जाता है, प्रत्येक व्यवहार का व्यवसाय पर दो पक्षीय प्रभाव पड़ता है, प्रत्येक व्यवहार दो पक्षकारों के मध्य होता है। इसका सही आंसर मुझे दीजिए। जब तक आप आंसर दे रहे हैं तब तक मैं आ चुका है आंसर। वेरी गुड प्रवीण जी की स्पीड काफी फास्ट है, काफी सारे स्टूडेंट के आंसर आ जाते हैं और वेरी गुड का सभी के सही आंसर है। इसका जो सही उत्तर है सी, प्रत्येक व्यवहार का व्यवसाय पर दो पक्षीय, देखिए एक डेबिट होता है और एक क्रेडिट होता है, तो दो पक्षीय प्रभाव पड़ता है। अब बात करते हैं अगले महत्वपूर्ण प्रश्न पे। काफी सारे स्टूडेंट के आंसर सही है, वेरी गुड। देखिए आपको मैंने पहले भी कहा है कि एक रफ सीट आपके पास रखिए और उसके ऊपर आंसर लिखते जाएं और बाद में आपके कितने आंसर सही हो गए हैं ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि देखिए अगर आपके कम आंसर सही होते हैं तो फिर हमें भी कुछ सोचना पड़ेगा कि कैसे आपके ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को सही बनाया जाए। और देखिए वीडियो को शेयर कीजिए और उसका स्क्रीनशॉट हमें भेज दीजिए। आप जो भी लकी विनर होगा उसका 9 या 10 तारीख को हम नाम डिक्लेयर कर देंगे। तो बिल्कुल आप शेयर करके अपने हम क्या करते हैं, जितने भी स्टूडेंट शेयर करते हैं उन सबकी चीट डालेंगे, भले ही आपने पेटीएम या टेस्ट सीरीज जीत भी रखी हो, सबकी चीट डाली जाएगी और फिर जिसकी चीट उठ जाती है वह विनर बन जाता है। और ये देखिए काफ़ी सारा लंबा काम होता है, इसके लिए इसे मैं नहीं कर पाता हूँ। तो मेरा जैसे ही आईटी वाले आ जाएंगे हम नाम अनाउंस कर देंगे, 9 या 10 को वो आ जाएंगे तो नाम उस दिन अनाउंस हो जाएगा। तो देखिए द्वैत्व पक्ष संबंधी अवधारणा आधारित होती है दोहरा खाता पद्धति पे, दोहरा लेखा पद्धति पे, अपूर्ण खाता पद्धति पे, यांत्रिकी लेखांकन पर। काफी सारे स्टूडेंट के आंसर आ चुके हैं, वेरी गुड। दोहरा लेखा पद्धति सभी के आंसर सही है इस पर। लेखांकन में अभिलेखन की विधि का प्रत्यक्ष संबंध किस अवधारणा से है? लागत की अवधारणा, व्यवसायिक अस्तित्व की अवधारणा, द्विपहलू अवधारणा, चालू व्यवसाय की अवधारणा। लेखांकन में अभिलेखन की विधि का प्रत्यक्ष संबंध किस अवधारणा से है? देखिए जो लेखांकन में अभिलेखन की जो विधि है उसका जो प्रत्यक्ष संबंध मतलब डायरेक्ट जो उसका रिलेशन है वो कौन सी अवधारणा से है? इसका सही आंसर मुझे नहीं मिला है। वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। ये जो अग्रवाल एग्जाम कार्ड की बुक है इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन है, वहां से भी चाहे तो आप खरीद सकते हैं, इसे आप इसकी साइट से भी परचेस कर सकते हैं। ये बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र बुक से कंप्लीट थ्योरी के साथ ही साथ 650 से अधिक प्रश्न इसमें दिए हुए हैं। ये बुक अच्छी है, इसके लिए आप इसे बाय कर सकते हैं।
तो चलिए इसका सही उत्तर अब मिल चुका है मुझे। वेरी गुड, काफी सारे स्टूडेंट के सही आंसर आ गए हैं। तो जो इसका सही उत्तर है वह है सी, द्विपहलू अवधारणा पर। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। उपार्जन की अवधारणा का संबंध है, आईएमपी क्वेश्चन है, इसे अक्रूअल कॉन्सेप्ट का संबंध है पूंजी व दायित्व से, नगद रकम से, स्वामी समता से, संपत्ति व दायित्वों के संतुलन से। तो देखिए जो उपार्जन की अवधारणा का किससे संबंध है, इसका सही उत्तर अभी तक मुझे नहीं मिला है। मैं थोड़ा वेट कर लेता हूँ। चलिए मैं ही इसका आंसर बता देता हूँ आपको। देखिए आपको अगर प्रश्न नहीं भी आता है तो भी आप एग्जाम में कोई क्वेश्चन नहीं वहां पर भी टिक करना है तो यहाँ भी आंसर जरूर दिया करें कि आप आपका जितना भी ज्ञान है उस सब्जेक्ट पे उसके अकॉर्डिंग उसका आंसर सोच के आंसर दे दिया करें। क्योंकि देखिए आप और फिर उसके बाद देखा करें कि यार मैंने ऐसा सोचा था इसलिए मेरा गलत हो गया, अगर मैं ऐसा सोचता तो ठीक हो सकता था। तो आपको हर दिन प्रैक्टिस करनी है, इसके लिए ही हम वीडियो लेकर आते हैं कि आपकी हर दिन प्रैक्टिस बनी रहे। और अभी इतना बड़ा फेस्टिवल है फिर भी हम इसलिए ही वीडियो ला रहे हैं ताकि आपके दिमाग में चीजें बनी रहे। उपार्जन की अवधारणा का संबंध है तो इसका जो सही उत्तर है वह है सी, स्वामी समता से। चलिए बात करते हैं अब हम अगले प्रश्न पर। आयु का वयो पर आधिक्य। देखिए प्रश्न को ध्यान से पढ़े पड़ेगा। आयु का वयो पर आधिक्य स्वामी की क्षमता को कैसे प्रभावित करता है? बढ़ा देता है, घटा देता है, अपरिवर्तित रखता है, उपयुक्त में से सभी। इसका सही आंसर बताइए मुझे। और ये बुक को जरूर ध्यान रखें, केवल वीडियो को शेयर करना है आपको और कुछ नहीं करना है। वीडियो को शेयर करना है और उसका स्क्रीनशॉट हमें इस नंबर पर भेज देना है। 9 या 10 तारीख को लकी विनर का नाम अनाउंस कर देंगे हम। चलिए मैं ही इसका आंसर बता देता हूँ। काफी सारे स्टूडेंट के सही आंसर आ चुके हैं, वेरी गुड। ये क्वेश्चन थोड़ा सा समझने वाला प्रश्न था और इसी तरह के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं, लेकिन काफी सही आंसर दिए हैं। बढ़ा देता है, बिल्कुल सही उत्तर करा दीजिए। केमिस्ट्री का मैं वीडियो के लाइट कर दूंगा। चलिए बात करते हैं इस प्रश्न पर। निम्नलिखित में से किस अवधारणा के अनुसार व्यापार की शुद्ध आय का निर्धारण करते समय नेट इनकम का निर्धारण करना है, मतलब आपको कैलकुलेशन करनी है नेट इनकम की।
और देखिए जो भी लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम डालें उसका आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। तो देखिए शुद्ध आय का निर्धारण ऐसे समस्त परिव्यय जो कि उस अवधि के राजस्व हेतु प्रयोज्य हैं संबंधित आपके विरुद्ध प्रभावित किए जाना चाहिए। मुद्रा मापन की अवधारणा, आय व्ययों की मिलान अवधारणा, द्वैत पक्षी अवधारणा, लागत की अवधारणा। देखिए मिलान की बात बोल रहा है वहां पर वो, इसका सही उत्तर मिल चुका है। काफी सारे स्टूडेंट ने सही दे चुके हैं कि आय व्ययों की मिलान की अवधारणा, बिल्कुल सही। ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ था, समझने में टफ था। देखिए क्वेश्चन टफ नहीं था, क्वेश्चन को मतलब इन्होंने क्वेश्चन को कठिन बनाया था। अगर आप थोड़ा भी क्वेश्चन समझ लेते तो फिर क्वेश्चन आसान था। ये थोड़े क्वेश्चन आपसे देखिए ऐसे ही पूछे जाएंगे, कुछ बेसिक भी रखते हैं हम, कुछ एडवांस भी रखते हैं आपसे, तो वो इसलिए ही रखते हैं ताकि आपका दिमाग सोच सके और प्रश्न ऐसे ही आएंगे। वहाँ छोटे क्वेश्चन होंगे, कुछ कुछ बड़े क्वेश्चन होंगे। बात करते हैं अब इस प्रश्न पे, निम्नलिखित में से किस अवधारणा के अनुसार व्यापार की शुद्ध आय का निर्धारण करते समय ऐसे समस्त परिव्यय जो कि उस अवधि के राजस्व हेतु प्रयोज्य संबंधित आपके विरुद्ध प्रभावित किए जाने चाहिए। देखिए ये क्वेश्चन रिपीट है, तो आप जल्दी से सभी लोग इसका सही आंसर बता दीजिए। अब तो सभी के सही आंसर आ जाने चाहिए इस प्रश्न पर। चलिए सही आंसर आ सभी लोग कर दीजिए, ये मत सोचिए कि अभी तो पढ़ा था क्या पता यही प्रश्न एग्जाम में आ जाए। तो देखिए क्वेश्चन कितनी बार भी आंसर देने में ये ना सोचे कि अरे अब याद तो है इसका क्या आंसर दो, ऐसा ना करें आप। चलिए बात करते हैं अब हम अगले प्रश्न पर। काफी सारे स्टूडेंट के सही आंसर है। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। आईएमपी क्वेश्चन है, वसूली की अवधारणा जो रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट है कहाँ लागू होती है? जब देनदार से नगद वसूल हो जाए, जब लेनदार से भुगतान की रसीद मिले, जब ग्राहक से आदेश प्राप्त हो, जब ग्राहक को माल सुपुर्द किया जाए। देखिए वसूली की अवधारणा, इसका सही आंसर दीजिए। ये मैं आपको समझा भी चुका हूँ। ये आपका आज होमवर्क में क्वेश्चन रहेगा, इसको आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर भेजना है। काफी सारे स्टूडेंट के आंसर इस पे आ चुके हैं। वसूली की अवधारणा कहाँ पर लागू होती है, इसका आंसर आपको कमेंट करके जरूर बताना है। अब बात करते हैं हम अगले महत्वपूर्ण प्रश्न पर। वसूली अवधारणा कब लागू होती है?
जब देनदारों से नगद राशि प्राप्त हो जाती है, जब आदेश प्राप्त होता है, जब माल ग्राहक को परिदत्त या सुपुर्द कर दिया जाता है, उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए वसूली की अवधारणा कब लागू होती है? जब माल जो है वो ग्राहक को सुपुर्द कर दिया जाए, मतलब उसके सुपुर्द उसकी चीज उसे दे दी जाए, तो उस वसूली की अवधारणा लागू होती है। तो इसका जो सही उत्तर है वह है सी, और काफी सारे स्टूडेंट का सही आंसर आ भी चुका है। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। वसूली की अवधारणा का संबंध आईएमपी क्वेश्चन है, आय से, व्यय से, किराए से, कर से। देखिए वसूली की अवधारणा का संबंध आईएमपी क्वेश्चन है, इसका सही आंसर बताइए मुझे। आय से, व्यय से, किराए से, कर से। देखिए काफी सारे स्टूडेंट के सही आंसर आ चुके हैं कि जो वसूली की अवधारणा का संबंध है वह है आय से। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। काफी सारे स्टूडेंट के सही उत्तर है, वेरी गुड। और आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही साथ अभी भी जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। जो भी लकी विनर होंगे, चाहे आप पेटीएम जीत भी चुके हो या बुक जी, टेस्ट सीरीज जीत चुके हैं, आप सभी लोग इसमें एलिजिबल हैं। आपको वीडियो को शेयर करके हमें इस नंबर पर स्क्रीनशॉट भेज देना है। एक लकी विनर को बुक दी जाएगी। ये 9 या 10 तारीख को जैसे ही मेरा आईटी वाला आ जाएगा हम डिक्लेयर कर देंगे। जिसे आवश्यक तथ्य के रूप में स्वीकार कर लिया जाए उसे कहते हैं सिद्धांत, परंपरा, अवधारणा और विधि। देखिए जिसे आवश्यक रूप से तथ्य के रूप में स्वीकार कर लिया जाए उसे कहते हैं। चलिए इसका सही आंसर मैं ही बता देता हूं आपको। इसका सही उत्तर है सी, अवधारणा। अब बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, पढ़ाया हुआ है मेरे द्वारा ये क्वेश्चन। लाभों की प्रत्याशा मत रखो, मत करो और हानियों की व्यवस्था कर लो, यह अवधारणा है चालू व्यवसाय की, मुद्रा मापन की, रूढ़िवादिता की और ये डी ऑप्शन स्वतंत्र। तो देखिए जो लाभों की प्रत्याशा मत रखो और हानियों की व्यवस्था कर लो, यह अवधारणा है। इसका सही उत्तर मैं बता देता हूं आपको, ये पढ़ाया हुआ कॉन्सेप्ट है, इसे जरूर रट लेना। ये मैंने आपको इस पे भी पूरा पढ़ा चुका हूं मैं अवधारणा। तो जिन्होंने अभी भी पुराने वीडियो नहीं देखे जरूर देख ले। काफी सारे स्टूडेंट के सही उत्तर आ चुके हैं। इसका सही उत्तर है सी।
रूढ़िवादिता की अवधारणा। चलिए बात करते हैं हम अगले प्रश्न पर। काफी सारे स्टूडेंट के आंसर सही है, वेरी गुड। लाभ हानि के सही निर्धारण में निम्न में से कौन सी अवधारणा सहायक है? देखिए लाभ हानि का आपको सही निर्धारण करना है, मतलब सही कैलकुलेशन करनी है, तो कौन सी अवधारणा आपकी सहायक होती है? वसूली तथा मिलान की, चालू संस्था तथा व्यवसायिक इकाई की, लागत तथा समतुल समतुल्यता की, मौद्रिक मापन तथा लागत की। देखिए आपको सही कैलकुलेशन सही निर्धारण करना है, तो इसका जो सही उत्तर है वह है वसूली तथा मिलान की। तो मतलब आप मिला के देख लेते हैं कि आपका जो लाभ और हानि वो प्रॉपरली जो भी है वो आप कैलकुलेट करके देख लेते हैं। तो इसका जो सही उत्तर है वह है ए, वसूली तथा मिलान की। और आपके देखिए कितने प्रश्न हम जितने भी ऑब्जेक्टिव आपको पढ़ाते हैं उसमें से आप एक पेज पे जरूर नोट करके चलें कि कितने आपके प्रश्न सही होते हैं और हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिख कर भेजें। देखिए क्वेश्चन है, थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन जरूर होगा आपके लिए, लेकिन आप इसे समझेंगे तो जरूर आसानी से बन जाएगा। ये क्या बोल रहा है कि कूटों में से एक नीचे दो ऑप्शन आपको दिए हैं, पहले एबीसी, फिर इसके आपको आंसर भी दिए होंगे ये सूची में, फिर आपको मिलाना है। तो आप इस क्वेश्चन को जरूर नोट कर लें, थोड़ा सा टाइम लगेगा आपको इस क्वेश्चन को समझने में। देखिए सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और इन सूचियों को नीचे गए कूटों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में ए पॉइंट है, देखिए संयुक्त जीवन पॉलिसी को समर्पण मूल्य पर दर्शाना। बी है कर्मचारियों की समूह भावना एवं समर्पण को लेखा पुस्तकों में अंकित नहीं किया जाता है। सी ऑप्शन है मूल्यह्रास एवं माल सूची मूल्यांकन की पद्धति बार बार परिवर्तित नहीं होनी चाहिए। स्थायी संपत्तियों को मूल्यह्रास घटाकर लागत पर अंकित किया जाए। ये चार पॉइंट थे, नोट कर लीजिए आप। अब ये बी पॉइंट है, देखिए एक रूपता की अवधारणा, लागत की अवधारणा, रूढ़िवादिता की अवधारणा, मुद्रा मापन की अवधारणा। तो आप दो कॉलम बनाइए, एक साइड सूची वन लिख लीजिए और ये पॉइंट नोट कर लें आप। अब आपकी स्क्रीन पे चारों पॉइंट दिख रहे हैं, सूची ए में चारों पॉइंट नोट कर लें आप जल्दी से, ऐसे अटका लें ताकि आपको समझ में आ जाए कि क्या है पॉइंट उन। फिर हम एक एक पे बात करेंगे कि क्या इसका सही आंसर होगा एक एक पॉइंट पे, जैसे ए पे, बी पे, सी पे, फिर डी पे, इस तरह से हम बात करेंगे। ये चारों पॉइंट आपने नोट कर लिए होंगे। अब बात करते हैं हम इसके चारों पॉइंट ये नोट कर लीजिए आप। देखिए इसके अंदर केवल जैसे आप ऐसे नोट कर लीजिए, वन नंबर पे एक रूपता, दो पे लागत, तीन पे रूढ़िवादिता और फोर पे मुद्रा मापन, इस तरह से केवल एक एक शब्द अटका लीजिए।
तो देखिए अब हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट पे, संयुक्त जीवन पॉलिसी को समर्पण मूल्य पर दर्शाना। जो भी आपकी संयुक्त जीवन पॉलिसी है उसको आप समर्पण मूल्य पर दिखा रहे हैं, तो वो कौन सी अवधारणा पर आएगी? एक रूपता की अवधारणा पर, लागत की अवधारणा पर, रूढ़िवादिता की अवधारणा पर, मुद्रा मापन की अवधारणा पर। तो देखिए जो आप अगर समर्पण मूल्य पे दिखा रहे हैं संयुक्त उसको जीवन पॉलिसी को, ये जो पॉइंट फर्स्ट है आपका संयुक्त जीवन पॉलिसी, तो इसका जो सही उत्तर होगा वह इसमें से आप एक दो तीन चार लिख के मुझे भेजें कि क्या होगा आपका सही। एक एक पे हम बात कर रहे हैं पॉइंट पर, तो क्या होगा इसका सही आंसर। तो देखिए चलिए मैं एक एग्जांपल के रूप में बताऊं तो इसका जो सही आंसर है वह है थर्ड, रूढ़िवादिता की अवधारणा। तो फर्स्ट का क्या है, ए का है थर्ड। अब बात करते हैं हम बी पॉइंट पे, कर्मचारियों की समूह भावना एवं समर्पण को लेखा पुस्तकों में अंकित नहीं किया जाता है। देखिए जो कर्मचारियों की समूह भावना एवं समर्पण को जो लेखा पुस्तक है उसके अंदर अंकित नहीं किया जाता, ये कौन से पॉइंट में आएगा? चलिए बात करते हैं एक रूपता की अवधारणा में, लागत की अवधारणा में, रूढ़िवादिता की अवधारणा में, मुद्रा मापन की अवधारणा में। तो इसका जो सही उत्तर है वह है फोर्थ, मुद्रा मापन की अवधारणा में। वेरी गुड, कुछ लोगों के आंसर आए हैं और सही आंसर है। चलिए अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। थर्ड पॉइंट पढ़ रहे हैं अब हम, मूल्यह्रास एवं माल सूची मूल्यांकन की पद्धति बार बार परिवर्तित नहीं होनी चाहिए। देखिए आपको जब इस तरह के क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछे जाए तो आप ये चारों पॉइंट को एक साथ ना ढूंढें, एक या दो को पहले ढूंढ लीजिए जो आपसे बन रहे हो, और फिर देखिए उस तालिका में जाके कि कौन सा मैच हो रहा है, उसके अनुसार आप आंसर लगा दीजिए, पूरे ढूंढने की आपको आवश्यकता नहीं रहती है। तो मूल्यह्रास एवं माल सूची मूल्यांकन की पद्धति बार बार परिवर्तित नहीं होनी चाहिए। तो एक रूपता की अवधारणा यही कहती है कि जो भी चीज चल रही है एक ही चीज को फॉलो करो, जब तक आपको बहुत अधिक आवश्यकता ना लगे तब तक परिवर्तन परिवर्तन मत करो। लेकिन अगर फिर भी आपको बहुत अधिक आवश्यकता और आप परिवर्तन कर रहे हैं तो फिर परिवर्तन करने के बाद उसका नोट जरूर लिखें। यह अवधारणा मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। तो देखिए जो सी का है, ये जो पॉइंट है आपका सी, इसका जो बनेगा वो लगेगा वन। तो अब देखिए स्थायी संपत्तियों को मूल्यह्रास घटाकर लागत पर अंकित किया जाता है, तो ये कौन सा आएगा? तो ये लागत की अवधारणा। अब बात कर लेते हैं हम इसके इस पे। तो देखिए इस तरह के कूट आपको एग्जाम में दिए जाएंगे कि ए का थर्ड, बी का फोर, सी का वन और डी का टू। तो ये इसका जो सही आंसर होता है वो हो जाता है ए। तो देखिए आपको हमारा वीडियो कैसा लगा जरूर एक तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, और ये बुक को जरूर ध्यान रखें। ये हम नौ या दस को आपको जो भी विनर रहेगा लकी विनर सभी एलिजिबल हैं, चाहे आप पहले पेटीएम जीत चुके हो चाहे टेस्ट सीरीज, आपको भेजना है। और बस नौ या दस को हम ये बुक खोल देंगे, आपके घर पे निःशुल्क में बुक आ जाएगी। और आप वीडियो को शेयर करके जो स्क्रीनशॉट भेजे इस नंबर पर हमें भेजें, और वीडियो के बारे में कमेंट जरूर करें कैसा लगा आपको वीडियो। और साथ ही साथ कितने क्वेश्चन आपके सही हुए ये भी हमें बताएं। तो thank you for watching Vijay Academy और आप सभी को दिवाली की ढेरों शुभकामनाएं।